नमस्कार वैब दुनिया नियूज में आपका स्वागत है और नज़र डालते हैं अचकी प्रमुक खबरों पर तिहाड जेल की सुरक्षा में सेंध, सुरंग बनाकर कैबी फरार देश के सबसे सुरक्षित माने जाने वाली दिल्ली की तिहाड जेल की सुरक्षा एक बार फिर सवालों के घेरे में है तिहाड में सुरंग बनाकर दो कैबी जेल से फरार हो गए पुलिस के मताबिक फरार कैदियों में से एक को पकड़ लिया गया है लेकिन एक कैदी अभी भी फरार है जेल सुत्रों के मताबिक तिहाड के सब जेल नमबर 7 की दिवार के पास कैदियों ने सुरंग खोदी सुरंग को खोदने के लिए औजारों का इस्तमाल किया गया लेकिन के दौरान जब दोनों कैदी नहीं पाए गये तो उनकी तलाश शुरू की गई इस दौरान तिहाड में उस सुरंग का पता चला जिसे खोद कर वे फरार हुए थे फरजी डिकरी केस में योगेंद्र यादों का बड़ा खुलासा आम आदमी पैटी से निकाले गए योगेंद्र यादों ने दिल्ली सरकार के पूर्व कानून मत्री जितेंद्र तोमर की फरजी डिकरी मामले में एक बड़ा खुलासा किया है उन्होंने कहा कि केजरिवाल को तोमर की कानून की फर्जी डिगरी के बारे में पहले से मालूम था फिर भी उन्होंने कोई कारवाई नहीं की योगे दुने ने कहा कि इस साल फरवरी महने में ही केजरिवाल को यहां बता दिया गया था कि तोमर की डिगरी फर्जी है लेकिन जून में यह कहा जा रहा है कि उन्हें इस मामले की जानकारी ही नहीं थी जानकारी होने के पाउजुद भी उन्होंने तोमर के खिलाफ कोई जाज नहीं करवाई दिली चुनाओं के दौरान ही हमने 25 उम्मिद्वारों से जुड़े ऐसे मुद्दे सामने रखे थे फिर हो कुरुशी क्रांटी किसानों से बोले मोदी दूसरी हरिट क्रांटी की वकालत करते हुए प्रधान मंतरी नरेन मोदी ने किसान समुदाय से खाध्यान उत्पादन खास कर दलहनों का उत्पादन बढ़ाने के लिए वेग्यानिक पधधी अपनाने को कहां कम पैदावार के चलते भारत को दालों का आयात करना पड़ता है भारतिय क्रुश्य अनुसंधान संस्थान के आधारशिला रखते हुए उन्होंने कहा कि भारतिय किसान अच्छी गुनवत्ता के बीजो परियाप्तो जल बिजली सही मूल्य और उपच के लिए बाजार की उपलबधता के मामले में अभी भी काफी पिछडे हुए है उन्होंने कहा कि जब तक हम एक संतुलित एवं समगर योजना तयार नहीं करते हम किसानों का जीवन बदलने की स्तिती में नहीं होंगे